नमस्ते दोस्तों, इस video में मैं आप लोगों को Batauga कि किसी भी PDF file से password kaise remove कर सकते हैं, यानी किसी भी PDF file से password kaise hata सकते हैं। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि हमें जब किसी PDF file को बार-बार ओपन करना होता है तब हमें हर बार password एंटर करने पड़ते हैं। बार-बार password डालना हमारे लिए कठिन हो जाता है। दोस्तों, इस video में मैं आपकी इस समस्या को सॉल्व करूंगा और ऑफलाइन ही बिना किसी ऐप की मदद के PDF file से password remove कर दूंगा और आप भी स्टेप बाय स्टेप इस प्रोसेस को देखने के बाद किसी भी PDF file से password remove कर पाएंगे। यहाँ पर एक बात मैं पहले ही बता दूं कि हम केवल उस PDF file के password remove करेंगे जिसका password हमें पहले से ही पता है और उस PDF को बार-बार ओपन करते वक्त हमें password ना डालना पड़े। चलिए इस प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं। दोस्तों, आप सेम प्रोसेस अपने फ़ोन पर भी कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक PDF file है, इसे हम सबसे पहले ओपन कर लेंगे। यहाँ पर हमें password एंटर कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक पैन कार्ड का डमी PDF file है जो कि ओपन हो गया है। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस है वो बता देता हूँ। सबसे पहले हमें यहाँ पर प्रिंट वाले ऑप्शन पे चले जाना है। दोस्तों, यहाँ पर या तो आपको फर्स्ट स्क्रीन पे ही मेन्यू बार में मिल जाएगा, यहाँ पर नहीं मिलता है तो हमें फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और प्रिंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू PDF वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करना है और प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, इसके बाद एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जो हमसे इसका सेव करने वाला लोकेशन पूछेगा। हम इसे डेस्कटॉप पे ही सेव कर देंगे। यहाँ पर मैं इसका नाम पैन कार्ड टू रख देता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ। दोस्तों, जैसे ही हम इसे सेव कर देंगे उसके बाद हम इस वाले PDF file को क्लोज़ कर देंगे। और अब मैं आपको बताता हूँ जो मैंने अभी सेव किया था पैन कार्ड टू, इसको ओपन करके दिखाता हूँ। दोस्तों, जैसे ही हमने ओपन किया ये डायरेक्ट ओपन हो गया है। हमें इसमें password एंटर करने की आवश्यकता नहीं हुई। दोस्तों, आप भी अपने PDF file को इसी तरीके से password remove कर सकते हैं और उसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही दोस्तों, यदि इस video से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.